यार फिर से पैसे ख़त्म हो गए। यार तेरे पास कोई ऐसा बिजनेस आइडिया है क्या जो मैं कॉलेज के साथ साथ स्टार्ट कर सकती हूँ?
यार आइडिया तो है, चल शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं लक्षित सेठिया और आप देख रहे हैं social seller academy. इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि कौन से ऐसे 10 business ideas हैं जो आप जैसे College students अपने कॉलेज से स्टार्ट कर सकते हो और अच्छा खासा ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं College students के लिए 10 business ideas बताने वाला हूं। जो हमारा सबसे पहला आइडिया है वो है नोट्स सेलिंग का। हर College student अपनी स्टूडेंट लाइफ में बहुत सारे नोट्स बनाता है और बहुत सारे नोट्स तो अपने सीनियर से भी लेता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो नोट्स को खरीदते हैं ऑनलाइन, और जहां बच्चे खरीदते हैं वहां बच्चे बेचते भी हैं नोट्स को ऑनलाइन। तो अगर आपके पास आपके बनाए हुए नोट्स हैं जो शायद आपके सेमेस्टर के बाद कोई काम नहीं आएंगे, आप उन नोट्स को अपने पास रख के सारे नोट्स को कंपाइल करके इन नोट्स को सेल कर सकते हो। अब कैसे सेल कर सकते हो ये मैं आपको मेन चीज़ बताऊंगा। सबसे पहले आप जितने भी नोट्स हैं इनकी पीडीएफ कॉपी बना दो। कैम स्कैनर से स्कैन करके इन सब की पीडीएफ कॉपी बना लो। पीडीएफ कॉपी बनाने के बाद एक पेमेंट गेटवे वेबसाइट है जिसका नाम है इंस्टामोजो। आप इंस्टामोजो पे जाओ, इंस्टामोजो में जाओगे, अपने आप को रजिस्टर करोगे, अपना बैंक अकाउंट का केवाईसी करोगे, उसके बाद आपको कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब यहाँ पे आप सिंपली क्रिएट न्यू पे क्लिक करो और यहाँ पे पहले नंबर का स्टोर प्रोडक्ट में ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक करो, फिर यहाँ पे आप डिजिटल फाइल पे क्लिक करो और फिर आप यहाँ से अपने नोट्स को अपलोड कर सकते हो। अब उसके बाद एक बढ़िया सा कवर पिक्चर बना लो कैनवा डॉट कॉम से और उसको भी यहाँ पे लगा दो, जिसमें स्पेसिफिकली आप कौन से नोट बेच रहे हैं, किस चीज़ के नोट बेच रहे हैं, कितने नोट्स हैं, कितने पेजेस हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें एक कवर पिक्चर में लिख लो। बाकी नीचे टाइटल और डिस्क्रिप्शन लिख दो ताकि खरीदने वाले को समझ आ जाए कि भाई आप क्या चीज़ लिस्ट किए हो। और फिर एंड में इसका प्राइस सेट कर दो और फिर ऊपर बटन से इसको ईजिली सेव कर दो। जैसे ही आप सेव करोगे आपको उसकी एक लिंक मिल जाएगी। अब ये आपकी सेलिंग लिंक हो गई। इस लिंक से आप इजीली किसी को भी बेच सकते हो और जिसको भी बेचोगे तो जो पैसा है वो डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट पे एक दो दिन बाद आ जाएगा। सो बेसिकली ये लिंक को अब आपको जितना हो सके उतना प्रमोट करना है और प्रमोट करने का सबसे अच्छा तरीका होता है यूट्यूब वीडियो क्रिएट करना। तो अपने लिए यूट्यूब वीडियो क्रिएट करो नोट्स से रिगार्डिंग। सपोज आप लॉ के नोट्स बेच रहे हो तो लॉ का ही किसी टॉपिक पे आप अपनी वीडियो क्रिएट करो, वीडियो को अपलोड करो यूट्यूब में। अगर आप अपना चेहरा नहीं दिखाना चाहते तो आप सिंपली बोल के भी वीडियो क्रिएट कर सकते हो और उसके बाद उसके डिस्क्रिप्शन पे बाय फुल नोट्स करके इस लिंक को डाल दो। तो जितने भी लोग आपकी वीडियो देखेंगे, अगर उनको आपकी नॉलेज पसंद आई, आपकी वीडियो पसंद आएगी, तो डेफिनेटली वो जाके क्या आपके नोट्स को खरीदेंगे और आपको अच्छी खासी इनकम जनरेट होगी इस चीज़ से। अच्छा, आप पेड मार्केटिंग भी कर सकते हो और इनफैक्ट आसपास में आपके कॉलेज में आपके जूनियर्स को जिनको भी चाहिए उनको आप सिंपली ये लिंक फॉरवर्ड कर सकते हो। अगर आपकी ये लिंक वायरल हो गई तो इतने सारे लोग आपका नोट्स खरीदेंगे कि आपको पैसा ही पैसा मिलेगा।
पैसा ही पैसा होगा।
अब जो दूसरा सबसे बढ़िया आइडिया है और जहां से बहुत सारे बच्चे पैसा कमाते हैं वो है कॉलेज मर्चेंडाइज। अब देखिए, हर कॉलेज में उनकी खुद की टी शर्ट्स होती है कॉलेज के नाम से प्रिंटेड। इनफैक्ट बहुत सारे कॉलेजेस में स्वेट शर्ट्स और अलग-अलग टाइप के you know trending articles होते हैं जो बच्चे बना के बेचते हैं, अपने कॉलेज के हिसाब से कस्टमाइज़ करते हैं। You know आजकल तो स्लोगन्स भी लिखते हैं, कई लोग कस्टम डिज़ाइन भी डालते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो टी शर्ट्स वगैरह में प्रिंट की जा सकती है और इजीली कॉलेजेस में सेल की जा सकती है। तो ये मर्चेंडाइज बिजनेस ऑलमोस्ट हर कॉलेज में चलता है और इनफैक्ट फेस्ट के टाइम पे तो ये बिजनेस बूम हो जाता है। अच्छा, ये बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आपको खुद नहीं खरीदना ये टी शर्ट्स या खुद प्रिंटिंग नहीं कराना है, इनके लिए भी वेबसाइट्स है। एक वेबसाइट है जिसका नाम है विस्ता प्रिंट्स, जहां से आप अच्छी क्वालिटी की, हाई क्वालिटी की टी शर्ट्स इंपोर्ट कर सकते हो। मतलब आप अपना जो भी डिज़ाइन है वहां पे डाल के टी शर्ट्स खरीद सकते हो। इनफैक्ट उससे सस्ता आपको मिल जाएगा। एक और एक वेबसाइट है जिसका नाम है बी यंग। बी यंग नाम की वेबसाइट है। बी यंग को आप खोलिए, जैसे आप वेबसाइट खोलेंगे वहाँ पे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है, कस्टमाइजेशन पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको टी शर्ट का ऑप्शन दिख जाएगा, टी शर्ट पे क्लिक कीजिए एंड इनफैक्ट आपको वहाँ पे boys T shirt, girls T shirts, ये सारे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप सिंपली वहाँ पे क्लिक कीजिए एंड आपका जो भी डिज़ाइन है आप वहाँ पे अपलोड कर सकते हो। अपलोड करने के बाद आप बल्क में उस टी शर्ट का ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। जब आप बल्क में ऑर्डर प्लेस करोगे तो आपको टी शर्ट्स काफ़ी सस्ती पड़ेगी। अब ये दो वेबसाइट्स ही नहीं है, अब ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो टी शर्ट प्रिंट करते हैं और बहुत कम रेट में, मतलब 280-300 रुपये में टी शर्ट प्रिंट करके आपको दे देंगे और आप उस टी शर्ट को 500-600 रुपये में अपने कॉलेज में ईजिली सेल कर सकते हो। अब जो तीसरा बिजनेस आइडिया है, ये होता तो हर एक कॉलेज में, लेकिन किसी को इसके बिजनेस के बारे में पता नहीं होता, और ये है अपने कॉलेज की एक मीम कम्युनिटी क्रिएट करना। आज की डेट में हर एक कॉलेज की खुद की मीम कम्युनिटी है। आपने देखा होगा कॉलेज से रिलेटेड मीम पेजेस है, कॉन्फेशन पेजेस हैं। आप इजीली इन पेजेस को क्रिएट कर सकते हो। और इनफैक्ट एक ऐप आता है जिसका नाम है मीम चैट। मीम चैट से आप इजीली मीम्स बना सकते हो। मीम्स बहुत ज़्यादा ह्यूमरस होते हैं, सरकास्टिक होते हैं और लोगों को बहुत पसंद आते हैं। तो आपके कॉलेज के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो आपको फटाफट फॉलो करने लग जाएंगे और उनको क्यूरोसिटी भी होगी कि आखिर कौन है बंदा जो ये मीम्स क्रिएट कर रहा है, मीम्स बना रहा है। अब आप ये ज़रूर सोच रहे होंगे कि यार ये मीम से पैसे कैसे कमाया जा सकता है। तो देखो, डे वन में आपकी अर्निंग नहीं होगी, लेकिन एक बार जब आपकी स्टूडेंट्स की कम्युनिटी बन गई तो उसके बाद बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जहाँ से आप पैसा कमा सकते हो। जब भी कॉलेज में इलेक्शंस होते हैं तो प्रमोशन के लिए आप वहाँ पे बेसिकली चार्ज कर सकते हो। आप कोई भी प्रोडक्ट सेल कर सकते हो, आप नोट सेल कर सकते हो, आप मर्चेंडाइज सेल कर सकते हो, आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। इनफैक्ट प्रमोशन, पेड प्रमोशंस बहुत सारे होते हैं, वो इजीली कर सकते हो। तो एक बार कम्युनिटी के बाद बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस हैं जहाँ से आप पैसा अर्न कर सकते हो। लेकिन इस बिजनेस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है आपका दिमाग। आप कितना फनी और कितना कॉमिक कॉन्टेंट बनाते हो। जितना अच्छा आपका कंटेंट होगा उतना ज़्यादा लोग आपको फॉलो करेंगे और लिटरली आप उतना ज़्यादा पैसा कमा पाओगे। इसके बाद जो चौथा बिजनेस आइडिया है वो है अपनी खुद की व्हाट्सएप ट्रैवल एजेंसी शुरू करना। अब अक्सर कॉलेज के बच्चे ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करते हैं, ट्रैवलिंग में बहुत ज़्यादा एक्सपेंस करते हैं और वहीं से ही आप ट्रैवलिंग का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो एज अ ट्रैवल एजेंट बन के।
मतलब कोई भी बच्चा जिसको टिकट बुक करना है, फ्लाइट की, ट्रेन की या फिर आ, होटल की, वो इजीली आके आपसे व्हाट्सएप पे टिकट बुकिंग करा सकता है और आप उनको मेक माई ट्रिप, गो आईबीबो या जितनी भी साइट्स है उनसे कम रेट पे टिकट बुक करके दे सकते हो और हर एक टिकट बुक करने का आपको अच्छा खासा कमीशन मिलता है। अब इस ट्रैवल बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको B to B travel agency portal search करना पड़ेगा। इंडिया में तीन पोर्टल ऐसे हैं जो बहुत अच्छे हैं। सबसे पहला पोर्टल है ट्रिप जैक डॉट कॉम, दूसरा पोर्टल है मेक माई ट्रिप का ही माई पार्टनर प्रोग्राम और तीसरा बहुत अच्छा पोर्टल है वो है अकबर ट्रैवल्स। सो बेसिकली एक बार आप इन पोर्टल्स पे अपने आप को रजिस्टर कर लिए, अपना अकाउंट बनवा लिए, तो आप बहुत कम प्राइस पे लोगों के लिए टिकट्स बुक कर सकते हो, उनके लिए होटल्स बुक कर सकते हो। और बिलीव मी और नॉट, हर एक बुकिंग में आप अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो। कुछ कुछ लोग हैं वो फ्लाइट की टिकट में दो दो हज़ार तक के कमीशन अर्न करते हैं। अब दोस्तों जो पांचवा बिजनेस आइडिया है वो मेरा फेवरेट है, क्योंकि कॉलेज के स्टूडेंट्स है ना वो हमेशा भूखे रहते हैं। मतलब कॉलेज हॉस्टल में आप चले जाओ तो आपको खाली भूखे बच्चे ही मिलेंगे। तो अगर आप रेडी टू ईट फूड रखते हो और रेडी टू ईट फूड्स को बेचते हो तो आप बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हो अपने कॉलेज में। अब रेडी टू ईट में आपके पास तीन चार अच्छी ब्रांड्स है, आप कपामेनिया रख सकते हो, मॉम्स करके एक ब्रांड है जो रेडी टू ईट फूड बनाती है वो रख सकते हो। इनफैक्ट बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है, उपमा होता है, पोहा होता है, ऐसी बहुत सारी रेडी टू ईट सामान आते हैं जो आप अपने पास स्टोर करके रख सकते हो। और जब आप होलसेल प्राइस में इनको खरीदोगे बल्क में तो आपको बहुत सस्ता पड़ेगा और कॉलेज में आप ज़्यादा रेट में भी बेच सकते हो अपने दोस्तों को, क्योंकि रात के सारे ऑप्शंस बंद हो जाते हैं और किसी को भूख लगती है तो वो कितना भी पैसा देने के लिए रेडी हो जाता है। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप एमआरपी से ज़्यादा बेचो या अपने दोस्त को ही लूट लो, लेकिन आप अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो यार रेडी टू ईट फूड्स को बेच के। अब दोस्तों जो सिक्स्थ बिजनेस आइडिया है वो भी मेरा फेवरेट है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को मैं सिखाता हूँ, और वो है रीसेलिंग बिजनेस करना। लेकिन अगर आप रीसेलिंग बिजनेस कर रहे हो कॉलेज में तो आप स्पेसिफिक कैटेगरी पे ही करो, जैसे स्नीकर्स हो गए, जैसे वॉचेज़ हो गए, या फिर जैसे हुडीज़ या टी शर्ट्स हो गए, क्योंकि ये सारी चीज़ें कॉलेज में बहुत ज़्यादा चलती है और इनफैक्ट इनके सप्लायर्स भी बहुत सारे हैं ऑलरेडी। आप हमारे social seller academy से ही बाकी वीडियोस से देख के बहुत सारे सप्लायर्स से कनेक्ट हो सकते हो और अपने कॉलेज के स्टूडेंट्स को लग्जरी हाई क्वालिटी के प्रोडक्ट्स रीसेल कर सकते हो। इसमें आपका इन्वेस्टमेंट कुछ भी नहीं है, आपको होलसेलर से टाई अप करना है, खाली होलसेलर आपको व्हाट्सएप में प्रोडक्ट भेजेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, बिना कुछ इन्वेस्टमेंट के। आपको खाली वो जो प्रोडक्ट है, सपोज हज़ार रुपये का प्रोडक्ट है तो उसमें अपनी मार्जिन लगाना है। सपोज आपने पाँच सौ रुपये मार्जिन लगाया और पंद्रह सौ का वो प्रोडक्ट आगे अपने दोस्त को सेल कर देना है। फिर जैसे ही दोस्त का ऑर्डर आए उस प्रोडक्ट को मंगाइए, होलसेलर से प्रोडक्ट आपके पास आएगा, अपना मार्जिन ऐड कीजिए, उसमें से स्टिकर को निकाल दीजिए, वैसे स्टिकर्स वगैरह होते भी नहीं है, और डायरेक्टली उसको अपने दोस्त को दे दीजिए। तो ऐसा करके आप इजीली ऑनलाइन स्टोर क्रिएट कर सकते हो अपने College students के लिए और कॉलेज में ही रहते रहते अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। सिर्फ आपको चाहिए तो एक अच्छा होलसेलर, और होलसेलर्स तो बहुत सारे हैं यार हमारे पास। अगर आपको अच्छे होलसेलर्स की डिटेल ही चाहिए तो आप हमारी बाकी सारी वीडियोस देख सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। अब दोस्तों जो सेवेंथ बिजनेस आइडिया है वो है अपनी खुद के कॉलेज की एक सोशल मीडिया वेबसाइट बनाओ।
आइडिया बहुत क्रेजी है लेकिन बहुत बढ़िया है, क्योंकि याद रखना फेसबुक कैसे शुरू हुआ था, सोशल नेटवर्किंग से, अपने कॉलेज में ही एक सोशल मीडिया वेबसाइट बना के। तो अगर आप एक गेटेड कम्युनिटी वाली एक वेबसाइट बनाते हो, मतलब अपने college students की अगर सोशल मीडिया वेबसाइट बनाते हो जिसमें आप आपस में स्टूडेंट्स को कनेक्ट कर रहे हो, तो आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो। क्योंकि बिलीव मी और नॉट, आज भी बहुत सारे कॉलेजेस में स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है कि वो एक दूसरे से कनेक्ट नहीं कर पाते। अब आप समझ रहे हो ना कनेक्ट करना मतलब क्या होता है। इंस्टाग्राम पे जनरली लोगों की प्रोफाइल्स प्राइवेट होती है, डीएम्स का कोई रिप्लाई नहीं करता है, तो उस सिचुएशन में अब हर किसी को एक दूसरे से कनेक्ट होना है लेकिन कोई मीडियम नहीं होता। तो अगर आप अपने कॉलेज की एक कनेक्टिंग वेबसाइट बनाते हो, एक सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट बनाते हो जहां पे स्टूडेंट आके बस रजिस्टर कर सके और एक दूसरे की प्रोफाइल्स को देख सके या एक दूसरे को कुछ मैसेज सेंड कर सके, वहीं से ही आप काफ़ी अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हो और आप हर एक स्टूडेंट से एक सब्सक्रिप्शन अमाउंट ले सकते हो। किसी को भी उस वेबसाइट पे आना है तो एक सब्सक्रिप्शन अमाउंट ले लिए। तो इस तरीके से इजीली आप अपने खुद के कॉलेज का एक छोटा सा सोशल मीडिया नेटवर्क बना सकते हो। थोड़ा सा हार्ड है एग्जीक्यूट करने के लिए, थोड़ी सी वेबसाइट वगैरह की जरूरत पड़ेगी, लेकिन अगर एग्जीक्यूट हो गया तो आप बहुत पैसा कमा सकते हो। अब दोस्तों जो आठवां बिजनेस आइडिया है वो तो आपका कॉलेज ही आपको बिजनेस करने पर सपोर्ट करेगा, क्योंकि ये बिजनेस है बेसिकली स्टूडेंट्स को कॉलेज में एनरोल कराने का। अगर आप किसी भी स्टूडेंट को अपने कॉलेज में एनरोल कराते हैं तो एडमिशन डिपार्टमेंट वाले या फिर कॉलेज वाले आपको एक सर्टेन अमाउंट का कमीशन देते हैं। अगर आपको नहीं पता तो जाके पता कर लीजिए, क्योंकि ऐसा होता है जनरली ज़्यादातर कॉलेजेस में। तो अगर आप अपने कॉलेज में किसी स्टूडेंट को एनरोल करा रहे हैं और आपके थ्रू कोई स्टूडेंट कॉलेज में आ रहा है और एडमिशन ले रहा है, तो उसका भी आपको एक सर्टेन परसेंट कमीशन मिलता है। अगर आपको नहीं पता तो अपने कॉलेज में जाके पूछिए कि उनके पास कुछ इस तरीके का प्लान है कि नहीं। अगर नहीं है तो बाकी कॉलेजेस का देख सकते हैं। आप इजीली न्यू स्टूडेंट्स को कॉलेज में एनरोल करने पे मदद कर सकते हैं और आपको हर एक एनरोलमेंट पे पैसा मिलेगा। इसीलिए बहुत सारे कॉलेज के स्टूडेंट्स होते हैं जो बाहर के बच्चों को पकड़ पकड़ के अपने कॉलेज में एडमिशन्स करवाते हैं। लेकिन मैं नहीं बोलूँगा कि आप फोर्सफुली किसी को कराइए, गलत चीज़ बताइए, आप बस उनकी मदद कीजिए कॉलेज में एडमिशन करने पर और फिर वहाँ से आप अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। अब दोस्तों जो नाइन्थ तरीका है वो काफ़ी फेमस है और वो है प्रोजेक्ट बिल्ड करना। बहुत सारे बच्चे कॉलेज में ही समझ जाते हैं कि काम किस तरीके से होता है या वर्क किस तरीके से होता है। जनरली अगर कोई डिज़ाइनिंग बैकग्राउंड से है या आईटी बैकग्राउंड से है या फिर सपोज लीगल फील्ड से है या फिर कोई ऐसी फील्ड से है जो you know online किया जा सकता है, तो इस टाइप की डोमेन में आप प्रोजेक्ट बिल्ड करके easily as a freelancer work कर सकते हो। अब फ्रीलांस वर्क करने के लिए कौन कौन से दो अच्छे प्लेटफॉर्म है वो तो आपको पता ही होगा। सबसे पहला है फाइवर डॉट कॉम, जहाँ पे ईजिली आप अपनी सर्विसेज को रजिस्टर कर सकते हो, और दूसरा है अपवर्क। इंडिया में फ्रीलांसर और भी बहुत सारी ऐसी यार वेबसाइट्स आ गई हैं जहाँ पे एज अ फ्रीलांसर आप you know खुद को एनरोल कर सकते हो और यहाँ से आपके पास प्रोजेक्ट्स आएंगे काफ़ी सारे। धीरे धीरे एक एक प्रोजेक्ट्स को करते जाओ, अच्छा खासा पैसा मिल जाता है। मैं आप सभी को ये सजेस्ट करूँगा कि इंडिया का नहीं, इंडिया के बाहर का यूएस का प्रोजेक्ट करो, क्योंकि उसमें सबसे पहली चीज़ आपको पैसा ज़्यादा मिलता है और दूसरी चीज़ आपकी सीवी में भी वो चीज़ एडअप होती है, तो काफ़ी अच्छा इंप्रेशन होता है। तो ये ऐसा तरीका है जो आपको कॉलेज में तो पैसा कमाने के लिए मदद करेगा ही, लेकिन कॉलेज के बाद में जब आपकी जॉब लगेगी उसमें भी आपको बहुत मदद करेगा, या फिर आप अगर बिजनेस करते हैं तो उसमें आपको बहुत मदद करेगा। अब दोस्तों इसके अलावा जो दसवां एकदम बढ़िया बिजनेस आइडिया है वो है ड्रॉप सर्विसिंग करना। जैसे कि मैंने आपको बताया आप फ्रीलैंसिंग कर सकते हैं और यूएस में कर सकते हैं, वैसे ही आप कॉलेज में बैठे बैठे ड्रॉप सर्विसिंग भी कर सकते हो।
ड्रॉप सर्विसिंग मतलब ये होता है कि आप एज एन एजेंट किसी सर्विस प्रोवाइडर से सर्विस लेके आगे क्लाइंट को डिलीवर कर रहे हो और बेसिकली मैनेज कर रहे हो। बीच में आपका कुछ काम नहीं होता, आपका सिर्फ मैनेजमेंट का काम होता है और आप अपनी ब्रांडिंग यूज़ करते हो। इससे क्या होता है, बेसिकली कॉलेज में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अपनी खुद की ब्रांड बना लेते हैं और वो उनके पास ना रिसोर्सेज होते हैं, ना कोई एम्प्लॉयज़ होते हैं, ना कोई खुद का प्रोडक्ट होता है, कुछ भी नहीं होता। वो ड्रॉप सर्विसिंग करते हैं। सपोज कोई बंदा है, वो बहुत अच्छा वीडियो एडिट करता है, मैंने उसकी सर्विसेज ली और मैं यूएस में अपने क्लाइंट को दे रहा हूँ। जो भी यूएस का प्रोजेक्ट आता है मैं उस प्रोजेक्ट को अच्छे से समझता हूँ, उस प्रोजेक्ट को समझाता हूँ अपने वीडियो एडिटर को और वीडियो एडिट करवा के अपने क्लाइंट को देता हूँ। जो भी कमीशन है मैं बीच में रखता हूँ और जो भी मेरे को पे आउट करना रहता है वो मैं अपने एडिटर को पे आउट कर देता हूँ। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग हैं इंडिया में जो ड्रॉप सर्विसिंग करते हैं, यूएस में, यूके में, अलग-अलग देशों में सर्विसेज सप्लाई करते हैं। इनफैक्ट आप इंडिया के भी अंदर कर सकते हो, लेकिन मैं आपको एनीवेज रिकमेंड करूँगा कि आप आउट ऑफ इंडिया सर्विसेज दो इंडिया की, ताकि बाहर से पैसा इंडिया पे आए और आपकी सीवी में भी वो चीज़ दिखे कि आपने यूएस बेस्ड क्लाइंट्स के साथ वर्क किया है एंड ऑल। तो आई होप दोस्तों आपको ये 10 business ideas अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं, ऐसा लगा है कि हाँ भाई इनमें पोटेंशियल है, पैसा कमाया जा सकता है, तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो भाई पैसा तो आप कमा ही नहीं पाओगे। अगर, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी social seller academy को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आप सभी के लिए इस तरीके की वीडियोज़ बनाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में।